हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज हम सीखेंगे कि GridView में Code Behind में Paging कैसे करें। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से निवेदन है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको web dot config file दिखा रहा हूँ, जहाँ पर मैंने कनेक्शन स्ट्रिंग डिफाइन कर रखी है जो कि नॉर्थविंड डेटाबेस को कनेक्ट करती है। नॉर्थविंड डेटाबेस की सारी जानकारी के लिए आप राइट हैंड साइड में दी गई वीडियो के लिंक पर क्लिक करें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं GridView ऐड कर रहा हूँ। मैं GridView में कॉलम सेट कर रहा हूँ। मैं कुछ चार BoundField कॉलम सेट करूँगा, customer ID, contact name, city और कंट्री। ये चारों भी कॉलम्स नॉर्थविंड डेटाबेस के कस्टमर्स टेबल को बिलोंग करते हैं। तो लीजिए, हमारी GridView अब तैयार है। अब चलते हैं Code Behind में, जहां पर हम इसे डेटाबेस से कनेक्ट कर कर पॉपुलेट करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं नेम स्पेसेस ऐड करके। सबसे पहले सिस्टम डॉट डेटा, उसके बाद system dot data dot S Q L client, यहाँ पर मैं A D O dot net का इस्तेमाल करूँगा, और तीसरी name space system dot configuration connection string use करने के लिए, जो हमने वेब डॉट कॉन्फ़िग में सेव की है। अब एक नीचे मैं प्राइवेट मेथड बना रहा हूँ। मेथड इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि इसी मेथड को हम पेज लोड में भी कॉल करेंगे और इसी मेथड को हम Paging की OnPageIndexChanging Event में भी कॉल करेंगे।
यहाँ पर सबसे पहले मैं कनेक्शन स्ट्रिंग को रीड कर रहा हूँ वेब डॉट कॉन्फ़िग फाइल से, उसकी की का इस्तेमाल करके। अब मैं Sql कनेक्शन क्लास का ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ। यहाँ पर आप देख रहे होंगे मैंने यूजिंग स्टेटमेंट का इस्तेमाल किया है। वो इसलिए कि यूजिंग स्टेटमेंट का इस्तेमाल करने से और उसका जो ब्लॉक है उसके अंदर Code लिखने से जो भी ऑब्जेक्ट्स हम क्रिएट करते हैं उसे ऑटोमेटिकली यूजिंग का ब्लॉक ख़त्म होते होते डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है। इसे एक अच्छी प्रैक्टिस माना जाता है क्योंकि इससे हमारे जो भी ऑब्जेक्ट्स है वो मेमोरी को जल्द से जल्द रिलीज़ कर देते हैं और इस तरह हमारा प्रोग्राम एक एफिशिएंट प्रोग्राम बन जाता है। मैंने Sql कमांड का भी एक ऑब्जेक्ट बनाया है जहाँ पर मैंने क्वेरी लिखी है कस्टमर्स टेबल पर हमारे चार कॉलम्स को फैच करने के लिए। उसके बाद मैं Sql डेटा अडेप्टर का ऑब्जेक्ट बना रहा हूँ। अब मैंने Sql कमांड को कनेक्शन असाइन कर दिया है। उसके बाद मैंने Sql डेटा अडेप्टर को सिलेक्ट कमांड असाइन कर दिया है। अब उसके बाद मैं एक डेटा टेबल बना रहा हूँ। अब इस डेटा टेबल को हम फिल करेंगे Sql डेटा अडेप्टर के फिल फंक्शन से। एक बार डेटा टेबल फिल हो जाए तो उसे GridView को असाइन कर दिया जाएगा। नॉट इस बाय कंडीशन, जो कि बहुत ज़रूरी है जब हम Paging करते हैं।
तो चलिए हमारा GridView का पॉपुलेशन पार्ट कंप्लीट हो गया है। अब इस फंक्शन को मैंने पेज लोड में कॉल भी कर दिया है। तो चलिए Code को रन कर कर चेक करते हैं। देखिए हमारी GridView तैयार है और वो सारे के सारे रिकॉर्ड्स को दिखा रही है। अब हम शुरुआत करते हैं Paging की। यहाँ पर मैं अलाउ Paging प्रॉपर्टी को ट्रू सेट कर रहा हूँ और साथ ही साथ OnPageIndexChanging Event को भी सेट कर रहा हूँ। PageSize को मैंने 10 सेट कर दिया है। तो चलिए Code Behind में, जहाँ पर हम PageIndexChanging Event को डिफाइन करेंगे। PageIndexChanging Event handler paging को हैंडल करता है, यानी कि जब आप पेज को क्लिक करते हैं GridView पे, तब वो इस इवेंट हैंडलर को ट्रिगर करेगा और जो भी पेज नंबर आपने क्लिक किया है, लेट से 1 किया है, 2 किया है, वो यहाँ पर रिसीव होता है और उस वैल्यू के बेसिस पर GridView का पेज दिखाया जाता है। यहाँ पर सबसे पहले GridView का PageIndex प्रॉपर्टी को सेट किया जाएगा। ये वैल्यू वही है जो पेज नंबर आपने क्लिक किया है। लेट से आपने पेज नंबर 2 क्लिक किया है तो यहाँ पर वैल्यू 2 सेट होगी। तो GridView को एक तरह से बताया जा रहा है कि आपको अब पेज नंबर 2 का डेटा दिखाना है। अब इसके बाद हम GridView को फिर से बाइंड करेंगे, जिसके लिए हम बाइंड Grid फंक्शन को कॉल कर रहे हैं। तो चलिए हमारा OnPageIndexChanging Event हैंडलर भी तैयार है। अब चलते हैं Code को रन करके चेक करते हैं। अब आप देख सकते हैं जो GridView पहले पूरा डेटा दिखा रही थी टेबल का, अब पेज वाइज डेटा दिखा रही है और हम क्लिक कर कर पेज वाइज डेटा देख सकते हैं। और इस तरह हम वीडियो के अंत में आते हैं। सोर्स Code और Demo की लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जल्द ही मिलते हैं अगले वीडियो में।